Welcome to our channel civil inside. तो आज के लेक्चर में अर्थक्वेक का नया टॉपिक magnitude of earthquakes, जिसमें हम देखेंगे ये अर्थक्वेक्स का क्या मैग्नीट्यूड होता है, कैसे हम उसको निकाल सकते हैं और इसका क्या इंटेंसिटी के साथ रिलेशन होता है अपने मैग्नीट्यूड का, आज हम सब वो देखेंगे। तो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल civil Inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो अभी कर लीजिए। तो देखो magnitude of earthquakes, तो देखो शुरू करने से पहले एक बार हम इंडेक्स देख लेते हैं। तो इंडेक्स में देखो हम कर रहे हैं पार्ट सेवन magnitude of earthquakes. तो इससे पहले हम छह पार्ट डाल चुका हूँ, उसके लिंक आप सबको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, आप आराम से इजिली देख सकते हैं इस लेक्चर के बाद। तो देखो सबसे पहले हम पढ़ते हैं, whenever there is an earthquake of tectonic origin, it indicates that some of the strain energy held within the body of the earth has been released in the form of rupture. तो कहते हैं कि जब हमारा अर्थक्वेक आता है तो वो इंडिकेट करता है कि कुछ स्ट्रेन एनर्जी जो विद इन द बॉडी हमारी हेल्ड होती है अर्थ की, वो रिलीज हो जाती है, जिससे कि आपका क्या होता है, वो फॉर्म ऑफ रप्चर में रिलीज होती है। कि आप दूर दूर देखोगे यहाँ पे ऐसे रप्चर हो जाती है। ये अगर आपको दिखे तो देखो हम तो कह रहे हैं कि अर्थक्वेक यहाँ तक आया, लेकिन कुछ इसकी वेव्स होती है जो ना यहाँ यहाँ तक सारे रप्चर फॉर्म करती है, यहाँ से सारी रप्चर हो जाती है। तो वही चीज हमारी ना एक तरह की मैग्नीट्यूड होती है। अभी क्या चीज होती है मैग्नीट्यूड, मैं एक बार ब्रीफ में आपको करवाऊंगा, एक बार हम ये पढ़ लेते हैं। The released energy travels around in the form of earthquake waves, causing displacement of the ground surface. तो कहते हैं जो ये रिलीज एनर्जी होती है ना सारी ट्रेवल करती है, ये सारी एनर्जी आपकी सारी ट्रेवल करेगी जो कि आपकी निकली है जब भी आपका अर्थक्वेक आता है in the form of earthquake waves. हम कहते हैं वो अर्थक्वेक वेव्स, जैसे हमने पढ़ा था ना पी एस एल एन वेव्स, तो एल वेव्स आपको पता है डिस्ट्रक्टिव वेव्स होती है, सरफेस वेव्स होती है हमारी एल वेव्स, तो हमने करा था, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे। तो कहते हैं causing displacement of the ground surface, तो ऐसे वो ऐसे रप्चर करती जाती है, डिस्प्लेसमेंट करती है। अब मैं कहता हूँ यार मैग्नीट्यूड होता क्या है, देखो यहाँ पे डेफिनेशन में पता तो नहीं चला, लेकिन हमने एक चीज पढ़ी है, फिर भी मैग्नीट्यूड के बारे में पढ़ी है, लेकिन मैग्नीट्यूड हुआ क्या अगर मैं आपको बताऊं, देखो इंटेंसिटी के साथ रिलेट करके मैं बताता हूँ। देखो मैग्नीट्यूड ये होता है कि जब आपका अर्थक्वेक आता है तो कितनी दूर तक क्या ना उससे मैग्नीट्यूड कहेंगे। जैसे यहाँ पे देखो यहाँ पे आपका अर्थक्वेक आया, ठीक है, ये एक तरह का यहाँ पे पॉइंट आ गया, आपका एपिसेंट्रल एरिया है, यहाँ से यहाँ से आपका जब अर्थक्वेक आया तो कितनी दूर तक क्या ना इस चीज को हम कहते हैं magnitude of earthquakes, ठीक है। यहाँ पे बुक्स में ना ऐसी इजी लैंग्वेज में नहीं लिखा होता, तो आप इंजीनियरिंग में आ गए तो ऐसे सीधा सीधा नहीं लिखेंगे कि यार मैं कितना डिस्टेंस दूर गया तो हम उससे कह देंगे मैग्नीट्यूड, ऐसे नहीं लिखा होता। तो ये चीज लिखी होती है, एक तरह के मैग्नीट्यूड की डेफिनेशन ही है सारी। देखो यहाँ पे कॉजिंग डिस्प्लेसमेंट हो गया, ठीक है, यहाँ पे रिलीज होती है तो ट्रैवल करती है, तो सारी वही चीजें घूम फिर के वही कह रहे हैं कि यार जो आपका यहाँ से अर्थक्वेक से दूर जाता है, जितना दूर तक जाती है आपकी वेव्स, उस चीज को हम कहते हैं magnitude of earthquakes. अब आप पूछोगे सर इंटेंसिटी क्या होती है, देखो इंटेंसिटी मैंने ये चीज समझाई थी वहां पे, मैंने उसकी डेफिनेशन ही दी हुई थी, लेकिन मैंने ब्रीफ करवाया था आपको कि यही चीज कि इंटेंसिटी क्या होती है कि स्ट्रेंथ कितनी है आपकी अर्थक्वेक की, जो आपकी शीयर स्ट्रेंथ आ रही है ना, कोई भी आपकी स्ट्रेंथ आ रही है वो कितनी है ना, वो हमारी इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक होता है। और जो जितनी दूर तक हमारा अर्थक्वेक फैला है उसे हम कहते हैं मैग्नीट्यूड। ये बहुत ही बेसिक चीज है, हम लास्ट में भी देखेंगे ये चीज। तो ये होता है कि जो स्ट्रेंथ है, कितनी स्ट्रेंथ है उसे हम कहते हैं इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक।
जो कितनी दूर तक गया है उसे हम कहते हैं मैग्नीट्यूड ऑफ अर्थक्वेक। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपका इस चीज में आपको क्लियर होना चाहिए कि यार इंटेंसिटी क्या है और मैग्नीट्यूड क्या है। अगर आप इन दोनों चीज में पजल रहे ना तो फिर आपका ये टॉपिक थोड़ा खराब हो जाएगा, आपको अच्छे से समझ नहीं आएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो इंटेंसिटीज होती है वो हमारी क्या होता है, स्ट्रेंथ होती है अर्थक्वेक की, कितनी स्ट्रेंथ का अर्थक्वेक आया उसे हम कहेंगे इंटेंसिटीज। हमने स्केल वगैरह में पढ़ा था कि आपको भी पता है, हमने देखा था, उसका भी लिंक आप डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप इजीली देख सकते हैं इंटेंसिटीज। इस लेक्चर के बाद देख लेना, ये नहीं कहूंगा कि अभी देखो क्योंकि कोई भी उसके साथ रिलेशन में है नहीं इतना। और ये कि मैग्नीट्यूड क्या होता है कि कहाँ तक हमारा अर्थक्वेक फैला है उसे हम कहते हैं मैग्नीट्यूड, ठीक है, मैग्नीट्यूड वो चीज हो जाती है, ठीक है, ये सारी चीज होगी। अब देखते हैं in a low intensity earthquake the displacement is small. तो देखो अब आपको ही पता है कि जो हमारे जैसे अर्थक्वेक आया तो इसकी इंटेंसिटी बहुत कम है, तो इसकी डिस्प्लेसमेंट भी कम दूर होगी, सॉरी पास होगी, सॉरी इसकी पास होगी, दूर नहीं होगी। तो अगर यहाँ पे इंटेंसिटी कम है तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट भी दूर ज्यादा नहीं होगी, तो उसको ही वही मतलब कि उसका मैग्नीट्यूड कम होगा। अगर while in high intensity earthquake it is large, तो कहते हैं कि जब हाई इंटेंसिटी का अर्थक्वेक आया तो वो दूर तक जाएगी, वो भी आपको पता है, ये तो बेसिक है, ये तो बेसिक नॉलेज है। Thus the displacement is directly a function of the amount of energy released during earthquake. तो कहते हैं कि जो ये डिस्प्लेसमेंट है, मतलब ये एक तरह का मैग्नीट्यूड, ये डिस्प्लेसमेंट आप जो है ना मैग्नीट्यूड से भी आप कर सकते हो। जो हमारी मैग्नीट्यूड है ये सीधा सीधा हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इंटेंसिटी है, ठीक है। इंटेंसिटी क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब कि मैं कह सकता हूँ कि magnitude is directly proportional to intensity. तो जैसे जैसे हमारी इंटेंसिटी इंक्रीज करेगी हमारा मैग्नीट्यूड भी इंक्रीज करता जाएगा अर्थक्वेक का, ठीक है। ये हमारी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ गई। तो यहाँ से पता चला the displacement directly a function of the amount of energy release during an earthquake. तो अमाउंट ऑफ एनर्जी को हम यहाँ पे देखो, ये थोड़ी इजी लैंग्वेज में नहीं है, थोड़ा एडवांस लैंग्वेज। तो अमाउंट ऑफ एनर्जी को हम कह देंगे अपने इंटेंसिटी, और डिस्प्लेसमेंट को यहाँ पे हम अपना कह देंगे मैग्नीट्यूड। ये चीज होगी, ठीक है। अब आता है देखो next, if A is the maximum displacement recorded, तो कहते हैं कि if A is the maximum displacement recorded, तो कहते हैं कि ए हमारी जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट हमारी रिकॉर्ड हुई, तो हमारी मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट रिकॉर्ड हुई, जो हमारा अर्थक्वेक वगैरह आया, उसको हम कहते हैं लेट ए है। तो मैग्नीट्यूड कितना आएगा, देखो अब ये मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला सीधा सीधा नहीं है कि जो मैं आपको कह रहा हूँ डिस्प्लेसमेंट, ये तो मैंने आपको देखो देसी में कहा आपको, मतलब कि यार इजी लैंग्वेज में कहा कि यार क्या होता है कि जो डिस्प्लेसमेंट होती है वो हमारा क्या होता है, मैग्नीट्यूड होता है। लेकिन अब इसका भी एक छोटा सा फॉर्मूला है। अब छोटा सा फॉर्मूला देखो क्या है इसमें, जब हमारी मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट आपकी ए आ गई, लेट अगर आपकी ए आती है तो मैग्नीट्यूड आपका क्या आता है, is given by the relationship M is equal log ten A plus C, log ten A plus C, C आपका यहाँ पे कोई फैक्टर हो सकता है, तो M is equal log ten A plus C, तो कांस्टेंट होएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला हमारा बन जाता है, मैग्नीट्यूड निकालेंगे, magnitude in the case of जैसे ये निकलता है, देखो magnitude 3.5 2 4.2 4.3 4.8। अब डिस्टेंस तो ये तो आने से रहा, ठीक है। अगर आप 50 किलोमीटर आगे आप ये थोड़ी लिख दोगे 5.0, वो चीज तो आप लिख नहीं सकते। तो वही होता है कि मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट तो आपका देखो किलोमीटर में आएगा, लेकिन उसको अब मैग्नीट्यूड में आपको बदलना है, तो मैग्नीट्यूड एम कैसे आएगा, M is equal log ten A plus C, जहाँ पे ए आपका यहाँ पे क्या आएगा मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, और सी आपका कोई भी कांस्टेंट हो सकता है, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ पे फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने यहाँ पे ब्लू कर दिया। अब according to Richter the relation of magnitude with the energy released E in ergs is given by the equation. तो कहते हैं कि अब अगर आपने ये तो आपने निकाल दिया डिस्प्लेसमेंट के साथ, ये तो आपने डिस्प्लेसमेंट का रिलेशन निकाल लिया। जो हमारा रिस्टर कहता है, ये भी हमारा साइंटिस्ट है जिसके बिहाफ पे आपका रिक्टर स्केल बना था। तो वो कहता है कि मैं कह रहा हूँ कि ये Magnitude आप किसके रिलेशन के साथ निकाल सकते हो, एनर्जी रिलीज के साथ निकाल सकते हो। कैसे? उसने कहा कि E is equal to given by the equation E is equal to 5.8 plus 2.4 m। ठीक है, उसने कहा कि रिलेशन ऑफ Magnitude आप कैसे निकाल सकते हो, या तो आपको Magnitude पता है तो आप एनर्जी निकाल सकते हो, एनर्जी आपको पता है रिलीज कितनी हुई है तो आप Magnitude निकाल सकते हो। ठीक है, आपको उसकी रिलेशन दे दिया उसने 5.8 प्लस 2.4 m, E is equal to 5.8 plus 2.4 m। ठीक है, अब यहाँ से आपकी मर्जी कैसे निकाल सकते हो, E माइनस 5.8 कर सकते हो, फिर डिवाइड बाय 2.4 कर सकते हो अगर आपको E दिया हुआ है। अगर आपको M दिया हुआ है, ठीक है, Magnitude आपको पता है, आपने एनर्जी रिलीज निकालनी है तो सिंपल ही है, फिर तो इक्वेशन है ही। तो ये आपको दो फॉर्मूला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अभी शायद आपको इतना इंपॉर्टेंट ना लगे, लेकिन अगर आप एमटेक करते हो, इस, इसी फील्ड में आप करते हो, geology वगैरह में करते हो, तो वहां पे आपको ये बहुत काम में आएगा। अब आता है देखो, दो intensity varies from place to place during an earthquake, the magnitude remains the same. तो कहते हैं कि इंटेंसिटी हमारी वेरी करती है प्लेस टू प्लेस, लेकिन हमारे Magnitude रिमेन करता है सेम। ठीक है, हम कहते हैं कि यार इंटेंसिटीज आपकी अलग अलग प्लेस में अलग अलग हो सकती है, लेकिन Magnitude तो सेम रहेगा ना। वो भी आपको पता है। देखो कैसे, अगर मैं कहूँ कि यार इंटेंसिटी आपकी यहाँ तक रही, ठीक है, अब यहाँ पे अगर मैं कहूँ पूरा earthquake यहाँ तक रहा, ये एक लाइन तक रहा, ठीक है, अब यहाँ, यहाँ पे भी वही इंटेंसिटी के साथ होएगा, ठीक है, अलग अलग इंटेंसिटी में तो वेरी कर जाएगा, लेकिन उसके Magnitude तो एक पूरा ये मैक्सिमम ही रहेगा ना, वही चीज होगी बस। It is seen that a magnitude less than 5 is no of engineering interest and does not have any adverse factor. तो कहते हैं जब हमारा Magnitude earthquake का लेस देन 5 है या फिर 5 है या लेस देन 5 है, तो कहते हैं वो हमारा इंजीनियरिंग इंटरेस्ट है ही नहीं, क्योंकि उससे कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं, ठीक है। तो हम हमेशा देखते हैं Magnitude 5 से ज्यादा वाले earthquakes, ठीक है, पॉजिटिव हम देखेंगे 5 से ज्यादा जितने भी हम earthquakes हैं उनको ही हम ज्यादा नोटिस करेंगे, क्योंकि वो है इंजीनियरिंग के इंटरेस्ट में, क्योंकि वहां से हमारे इफेक्ट आने शुरू हो जाते हैं हमारे प्रॉपर्टीज वगैरह पे, कोई भी रोड वगैरह पे कुछ ना कुछ हमारे डिस्ट्रक्टिव इफेक्ट्स आने शुरू हो जाते हैं। तो वो यहाँ पे बताया कि Magnitude 5 से देखा जाता है। तो अगर आपको ये यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है किस Magnitude पे हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं बनता, किससे कम बनता है, तो मतलब कि हम कहेंगे कि 5 है जिससे कि हमारा इंटरेस्ट नहीं बनता हमारे इंजीनियरिंग में। अब देखो ये हमारा एक स्केल दे दिया, कैसे, जैसे हमारे बेसिक स्केल है, देखो इंटेंसिटीज विद रिलेशन विद हमारा Magnitude, ठीक है, कैसे इंटेंसिटीज अगर 1 2 3 4 आते हैं, चार हमारी इंटेंसिटीज के केस आते हैं, ये ना ग्रेड हमने पढ़े इंटेंसिटी के लेक्चर में, उसके लिंक आउट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें आप देख सकते हैं, बाद में देख लेना। तो उसमें हम कहते हैं Magnitude हमारा 3.5 टू 4.2 रहेगा, fifth intensity, fifth grade intensity हमारा 4.3 रहेगा, सिक्स ग्रेड इंटेंसिटी हमारा 4.8 रहेगा, तो 7 में आपका क्या रहेगा 4.9, और यहाँ पे आपका 8 में क्या रहेगा 6.1, तो मतलब 4.9 टू 6.1 आपका इस इसमें रहेगा, ठीक है। नाइन्थ में आपका क्या रहेगा, नाइन्थ और टेंथ के बीच में, और यहाँ पे इलेवन ट्वेल्थ में क्या आएगा, देखो नाइन्थ में आपका रहेगा 6.2 टू 6.97 आपका टेंथ तक, ठीक है, ये हमारा ये बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ से क्या आएगा, ये, ये वाली चीज 6.97 टू 8.9 हमारा किसमें बन जाएगा, इलेवन टू ट्वेल्व में भी बन जाएगा, ठीक है। ये आपका ये पूरा हमारा बता दें इंटेंसिटी और Magnitude का क्या रिलेशन बनता है।
अगर आपकी इंटेंसिटी है कोई भी एरिया की आपकी फाइव आ रही है तो फाइव ग्रेड की इंटेंसिटी है तो वहाँ का मैग्नीट्यूड होएगा अप्रॉक्सीमेटली फोर पॉइंट थ्री, तो फोर पॉइंट थ्री वहाँ का मैग्नीट्यूड होएगा, ठीक है। ये बस यही वो सारी चीजें इंटेंसिटी वगैरह के साथ रिलेशन निकालने के, ठीक है। हमने एनर्जी के साथ भी कर लिया, ये अपने यहाँ मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट के साथ भी कर लिया और यहाँ पे इंटेंसिटी के साथ भी कर लिया। तो बस यही था देखो पूरा आज का लेक्चर मैग्नीट्यूड के बारे, ठीक है। और इसमें ज्यादा कोई चीज थी नहीं, इंटेंसिटी था, मैग्नीट्यूड था, ये मैंने आपको बताया, मैग्नीट्यूड आपको बता दिया क्या होता है। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट तो वही होता है कि कितना दूर तक जाता है, लेकिन वो उसमें नहीं काउंट होता हमारा, उसमें हमारा ऐसे निकलता है, ठीक है, ऐसे निकलता है मैग्नीट्यूड, हम उसको इस वे में हम निकाल लेते हैं इस फॉर्मूला से। अब आता है देखो मैग्नीट्यूड वर्सेस इंटेंसिटी है। बेसिक मैंने गूगल से उठाई है इमेज, मैंने कहीं से भी और नहीं बनाई है, गूगल से उठाई है। तो उसमें देखो यहाँ पे लिखा हुआ है मैग्नीट्यूड वर्सेस इंटेंसिटी, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें आती है, आपको एग्जाम में आता ही आता है पांच नंबर की मैग्नीट्यूड वर्सेस इंटेंसिटी में, मतलब कि मैग्नीट्यूड एंड इंटेंसिटी में आप डिफरेंस बता दो। तो जो हमने इंटेंसिटी में पढ़ा था वो लिख दोगे, जो भी हमने मैग्नीट्यूड में इतना इतना पढ़ा है अब वो लिख दोगे, ठीक है। बस यहाँ से आपको पांच नंबर पूरे मिल जाएंगे। तो देखो अब इसमें क्या बोलता है, इंटेंसिटी क्या होती है। देखो intensity of earthquake at a place is a measure of the strength, वही मैंने आपको बोला ना, measure of the strength of shaking during the earthquake. तो वही चीज होगी, मैंने आपको बोला ना कितनी स्ट्रेंथ होती है अर्थक्वेक की, उसे हम कहते हैं इंटेंसिटी। और अब मैग्नीट्यूड कितना होता है, देखो मैग्नीट्यूड क्या होता है, magnitude of earthquake is a number which is measure of energy released in an earthquake. तो एनर्जी रिलीज की कहाँ तक हुई है, कितनी हुई है, तो वो हमारा मैग्नीट्यूड बताता है, इज अ नंबर। तो इज अ नंबर आप देख सकते हैं, मैग्नीट्यूड नंबर है और ये हमारे ग्रेड्स हो जाते हैं, ठीक है। इंटेंसिटी हमारी सारी ग्रेड्स हो जाती है। तो बस यही था देखो पूरा लेक्चर, इसमें हमने मैग्नीट्यूड वर्सेस इंटेंसिटी का एक थोड़ा पॉइंट कर लिया, बाकी हमने आज पूरा मैग्नीट्यूड ऑफ अर्थक्वेक्स पढ़ लिया और फॉर्मुलाज के साथ। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और हमारे चैनल civil inside को जरूर सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.